बीम्यूज बता रहे शिवन के इतिहास सिवान जिला भारत की राज्य बिहार के कई यंजिला में से एक हाथ सिवान शहर सिवान जिला के शास किया मुख्याले हवनी साण वहत तरसे सिवान जिला सारंड प्रमंडल के हिसाब बासिवान जिला विशेश रूप से स्वतंत्र भारत के प्रथम राश्ट रपती डशुने राजिंडर प्रसाद बाबु खातिर जानल जाला जे एही जिला की गाव जीरा देई से तालुक रखत रहनी है एक इस जिला अली गनज सावन के नाम से भी जानल जाये लचौन अली बक्ष के नाम के बाद पर श्री मानों प्रकाशादत सिवान से शानसत बानी दो इतिहास सिवान जिला राजिमे को तरी पश्चिम क्षेत्र में स्थित्पा एप पहले मोलतर सारंग जिला की उपमंडल रहल जौन प्राचीं कालमे को सलराज अतंत्र के हिसा रहल, तीन, सिवान पूर्ण रूप से तब जिला बन के सामने आयल जबी के उन्नी सानू शिहात कर्मे सारंड जिला से काट के अलग करल गिल, चार, सिवान नाम शिव मान से परल जे अहिजा के राजा रहनी, जिनके शासन अहिजा रहल बाबर के अईला से पहले महाराज गनच, जौने जिला के प्रखंड हर्शा दोहिजा के महाराजा के कारण पड़िहाल में भिले गो खुदाई में अहिजा के गो गाउ भेरबनिया में एक गो पेड़ते निशे मिलल भगवान विश्णो के मूर्ति से इसाबित हो दबाकि अहिजा भगवान विश्णो के माने वाला लोग बहुत अधिक संख्या में रहले गोर्खा के राजा आपन राजी के विस्दार सिवान जिला तक पेले रहलन कुछ साल तक 1791 में अंग्रे जन्थे एक्षेत्र में अईला से पहले नेपाल के सीमा के करीब होखला के वजह से भी सिमान या सिवान का हल जाता हल बाद में एक्षेत्र परियादवार राजपूत के अधिपति रहल पाज सिवान आठ विशताब्दी में बनारस राज़ा तंत्र के हिस्सा रहल मुस्लिम महिजा 13 वी शताब्दी में अईले सिकंदर लोडी 15 वी शताब्दी में आपन अधिन केले बाबर जब यात्रा से लोटत रहले तपसेस वाके नज़दी खांगरा नदी पार्क केले 17 वी शताब्दी के अंध में डच अहिजा अंग्रिच के पीछा करत करतायल रहले जा 1765 की बकसर युद्धी के बाद एक्षेत्र बंगाल के एक गो हिस्सा बनके रह गिले 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में सिवान एक अहम भूमे का निभिले रहले दिगाजा मजबुट भोजपूरियन खातिर भी प्रसिद्ध बाब जे हमीशा आपन मार्शल भावना आशारी रक्साहन शक्ती खातिरू लेख हिल्खिल जात रहले जा जहां से सेना पुलिस कर्मी लोग बड़ी मात्रा में ट्रेनिंग लेके भरती होत रहले जाजे में से अच्छा संख्या में लोग बागी भिले अबाब उकुल्व सिंह के सिवा में समर पिथो गिले श्रीमान व्रज किशोर प्रसाद जह सिवान के रहलन उन्नीस साहव बीस में गरग साकारी आंदूलन के प्रतिक्रिया में बिहार में पर्दा विरोधी संग्राम चालू के ले रहलन तीन इतिहासी स्थान को रारा मारवा ब्लॉक के एक गाउं जौन मारवा धाम से दोकेमी दक्षिन में स्थित्पा इहां सिवान के प्रथम साय मंदिर पा जौन भगवान शिवा माता दुर्गा के सतले बाहिजाहर साल अगस्त में वार्शी को सवमनावल जाये लद्दू इंदरौनी ब्लॉक में एक गो गाउं बाह जहां एक गो किला के अवर्शेश बचल बाह कहल जाये लाकी लिकसंबंध महा भारत के प्रसिद पात्र आचारी द्रौन अचारी से बाह जीक और अवा पांड़ा दुनों के गुरू रहनी दोन के स्टुप्त ने कम प्रसिद बाले की बुद्ध धर्मावलंबियन खातिर महतुपूर्ण तीर्थबा बुद्ध धर्मावलंबियून सांगे एक पुस्तक में उल्लेक करते हुए लिखले बानी की जब गुहां के भारत यात्रा पर आए रहनी तो दोन पूजा किल जये लाई मूर्तिक के नौवी शताब्धी में धालल गिल्रहल महाराज गनज जॉन बिंग ब्लोक के मुख्यालेह बस नौली गंगर के नाम से भी जानल जयेलाई जिला के सबसे बरवाजार के रूप में बाई है उजगह जहां से स्वतंत्रता सेनानी श्रीमान खुले न प्रसाद भारतिय स्वतंत्रता खातर लड़े रहनी एही भूमी परोहां कि आपन रण नीती तयार करके अंगले जन के साथ लड़न रहनी महिंद्र नाथ सिस्वा ब्लोग में गूगाओ बाजौन महिंद्र नाथिया में अधार नाम से जानर जाईला अहीजा भगवान शिवा विश्वकर्मा जी की मंदिर स्थित बाजहां बड़ी संख्या में भत्त जन लोग शिवरात्री आ विश्वकर्मा दिवस की दिन दर्शन खातिर जाई इलाई आपन मंदिर खातिर प्रसिदि बाजहां बावन भीघा में एक गोपोखर बाकाहल जाई इलाखी नेपाल के राजा महिंद्र के कड़ फूटल रही आओ आपने गोयात्रा के दोरान अहीजा से गुजर चहलन यात्रा के दोरान अहीजा आए गोचोट गढठा में थोड़ा साकी चयुत पानी छुबले आओ उनकर कोड़ खत्म हो गिलजी से खुश होकि अहीजा शेव के मंदिर बनविले आओ चोट गढठा के बहुत बरपोखर में परिवर्टन करविले एही से जगह के महेंद्र नात कहाए लागल गाउव के लोगी के महदार कहे लागल भी खा बांध महराज गनज ब्लॉक में एक गोगाउव बा जहां एक गोखुब बरहन पेड़ बा ओ पेड़ के नीचे भया बहनी मंदि स्थित्बा कहल जाई इलाकी इभाई आबहिन चोदवी शताब्दी में मुखल सिपाही से लड़गिर रहे लोगा लड़ाई करद करद दुनो भाई बहिन के अहिजा मृत्य होगिल रहल छे सोहाग रग उठनी ब्लॉक में एगो जगह बा ओहिजा भगवान शिव हंसनात बाबा के एगो प्रसिद्य मंदिर बा सिवान मुख्याले से 40 किमी दूरी पर बाई मंदिर जौन ओतर प्रदेश के देवरिया जिला के सीमा पर पड़ेला साथ भूगोल सिवान जिला के क्षेत्र भल दो हजार दो साम यूनीज किलमेटर्स डोंब आठ चलनाट में क्रूप में देखर जाव्टरूस के विर्जी किलेंडा के बड़ाबर बा नौ सिवान जिला उतरी गंगा के मैदान में स्थितिक सम्तल भूभा बहा जिला के विस्तार 25 शुने 25 से 26 शुने 23 उतरी अक्षान सतता चरासी शुने चरासी शुने 47 पूर विदेशांतर के बीज बान अधियन ध्वारा जमा करल गिलमाटी की गहराई 5000 फी तक बाम मैदानी भाका धालो तर पश्चिम से दक्षिन पूर्व की और बानेशला मैदान में जल जमाव के कई गुख्षेत रबा जौन चौर कहल जालेला अहिजा से कई गुख्षोट नदी यासो तभी निकलेला मुख्य नदी घागरा बाजी के किनारे दरारा निर्मित बाईखास भूगोलिय बनावट में बालू के मोट परत पर मृतली का असिल्च की पतली परत पावल जालेला सिवान की माती खादर, नई जलोद, एवं बांगर, पुरानी जलोद की बीच की हाखादर माती के आहिजाद दो मत्म तथा बांगर के बलसुंदरी कहल जायेला बलसुंदरी माती में कंकर की मात्रा पावल जायेला कई जगहन पर गंदि का युक्त माती मिलिला जहां से कभी साथ पीटर निकालल जाता हलंगरे जी शासन में अहिजाएके उद्योग हो खिल करत रहले किन अविगाय भोचुकल बाब दस नदिया गंड की एवं घाघरा अहिजाएके प्रमुप नदिह घाघरा नदी जलिला की दक्षणी सीमा पर बहेवाली सदावाही नदिहाय के अलावा जढ़ ही डॉट दाहा, दामटी, सियाही, निकारी, आसोना जैसे छोट नदिया को लोग बाच्छर ही आदाहग घाघरा के सहाय थ्हाँ जबकि गंकी आधमती गंडग में जामिलेले चलवायू सिवान में उतर प्रदेशा पस्चिम बंगाल के बीच कि जलवायू पावल जाये लामाज से मई के बीच रही चा चले वाली पच्छुआ पग्नम के चलते मौसम शुष करहे ला लेकिन कई बार शाम में चले वाली पूरवाय हवा आरग्रताले आविला जैसे उतर प्रदेश से चले वाली दूल लब्रल अंधे के विराम लग जाये लागर्मियन में 45 डिग्री सेस्यस तक पहुँच जाये लालू कि चलनाई दिनन साधारन बाद बाजार के मौसम सुखाव ना हो खे लाकिन दू कई बार शीट लहर का प्रको बी रहेला जुलाई अगस्त में होखे वाला मौ अंसूनी वर्षा के अलावित पश्चिमी अवडार से जाड़ा में भी बारिस्द होखे सामानी बाद बाओ सत्वाशिक वर्षा एक साहु 20 सेंटिमीटर होखेला प्रशासनिक विभाज नह अनुमंदर सिवान एवं महराज गनज ब्रखनमेवा पच्रोखी रगुनादपूर आंदर गुठनी महार्ज गनच डॉट दरॉली सेस्णा दरॉंदा हुसेना गनच भगवानपूर हट गोरिया कोथी बरहरिया हभीपूर बसंपूर डॉट लक्री नभी गनच जिराड़